नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा कि आप कोई भी एप्लीकेशन बनवा लेते हैं तो उसका मंथली मेंटेनेंस चार्ज क्या पे करना पड़ता है डेवलपर को, और ये क्या सच में पे करना पड़ता है। दोस्तों, आप कोई भी कैटेगरी का एप्लीकेशन बनवा लीजिए, Grocery app हो, टिकटॉक ऐप हो, वीडियो स्टेटस ऐप हो, म्यूजिक स्ट्रीमिंग ऐप हो, मूवी स्ट्रीमिंग ऐप हो, ई कॉमर्स साइट हो, ई कॉमर्स एप्लीकेशन आपने बना लिया, किसी भी कैटेगरी का आप एप्लीकेशन बना लीजिए, मंथली मेंटेनेंस चार्जेस कहीं ना कहीं आपको सुनने को मिल जाएगा कि आपको पे करना पड़ेगा। ये मंथली मेंटेनेंस चार्जेस क्या होता है, एनुअली मेंटेनेंस चार्जेस क्या होता है, ठीक है। पहली बात तो दोस्तों, जब आप Template बेस्ड ऐप बनवाते हैं ना, तो आपको कहीं मंथली मेंटेनेंस चार्ज पे करने की ज़रूरत नहीं है। मंथली, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि मंथली मेंटेनेंस चार्ज क्या होता है और इसकी ज़रूरत किनको पड़ती है और ये क्यों लोग पे करते हैं और ये डेवलपर क्यों चार्जेस लेते हैं इसका, ठीक है। दोस्तों, जो बड़े-बड़े एप्लीकेशंस रहते हैं, कोई भी आप एप्लीकेशन ले लीजिए, या फिर आज एक छोटा-छोटा एग्जांपल देता हूँ कि आज जैसा जियो का माई जियो एप्लीकेशन जो है, आपको पता है वो हर महीने अपडेट होता है, ठीक है ना। तो आज जैसा एप्लीकेशन वो दिख रहा है, आज से जब वो लॉन्च हुआ था तब वो वैसा नहीं था, उसमें उस टाइम बहुत सारे बग्स थे और आज बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल दिखता है और हर टाइम वो उसमें कुछ ना कुछ नया डालते रहते हैं, ठीक है। तो अगर आपका कुछ बड़ा प्लान है, मतलब आपका बहुत ज़्यादा बजट है, अच्छा खासा बजट है और मार्केट में आप बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हो अपने ऐप के ऊपर, ठीक है ना, तो जो आपके डेवलपर रहते हैं उनको आप मंथली बेस पे हायर कर सकते हो, मंथली मेंटेनेंस चार्ज आप उनको पे कर सकते हो। समझ के चलिए कि आपने एक ग्रोसरी का आपने ऐप बनवा लिया, ठीक है, ग्रोसरी का ऐप आपने बनवा लिया और वो बिल्कुल रिक्वायरमेंट बेस है, Template बेस अगर आपने ऐप बनवाया है, Template बेस आपको पता है सस्ता मिलता है एप्लीकेशन, तो वैसे एक आपका बजट कम है, तो आप मंथली मेंटेनेंस चार्जेस पे मत करो, ईयरली सर्वर का चार्ज आपको पे करना पड़ेगा, वो भी अगर डेवलपर अपने इस पर डाल के दे रहा है तो उसको भी पे करना पड़ेगा, या फिर अगर आपने खुद का सर्वर बाय किया है होस्टिंग, जहाँ पे एडमिन पैनल होस्ट किया जाता है एप्लीकेशन का, तो वहाँ पे बस आपको सर्वर का चार्ज पे करना पड़ेगा, ईयरली, मंथली नहीं पे करना पड़ता है Template बेस से, ठीक है। अगर आपने एक रिक्वायरमेंट बेस्ड ऐप बनवाया है, बहुत अच्छा खासा उसमें बजट इन्वेस्ट किया है और आप उसको मार्केट में रन कर रहे हैं और आपको मतलब, मार्केट से बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, ठीक है ना, तो आपके एप्लीकेशन में हर टाइम कस्टमर कुछ ना कुछ आपके एप्लीकेशन की खामियां बताता रहेगा, फीडबैक देते रहते हैं, तो वो फीडबैक को कंप्लीट करने के लिए आप डेवलपर हायर कर लीजिए, उनको monthly charges पे कीजिए। अब अगर आप उन्हें आवरली या फिर monthly charges पे करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा अमाउंट हो जाता है, तो इसलिए जो बनवाता है रिक्वायरमेंट बेस वो क्या करता है कि एएमसी ले लेता है, एनुअल मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट उनके साथ कर लेता है, या फिर मंथली बेस पे उनको एक अमाउंट फिक्स कर देता है कि भाई मेरे एप्लीकेशन में जो भी बग्स आएंगे या कुछ प्रॉब्लम हुआ तो आपको सॉल्व करते रहना है, आप मेरे से मंथली का इतना अमाउंट लेते रहो, ठीक है। मैं एक्चुअली ईयरली बेस लेता हूँ, मैं मंथली बेस नहीं लेता हूँ, क्योंकि मैं, मुझे पता है बजट क्या है उनका, प्लस सामने सर्वर कैसा देना है उनका, कितना मतलब इन्वेस्ट कर सकते हैं वो, ठीक है। तो monthly charges जो पे करना रहता है वो Template बेस पे तो ज़रूरत पड़ती नहीं है, पहली बात तो मंथली आप किस लिए पे करोगे, आपका एप्लीकेशन कंप्लीट रेडी है, मार्केट में रन कर रहा है, कुछ प्रॉब्लम आया सॉल्व करवा रहा हूँ डेवलपर से, वैसे भी मैं वन मंथ तक का सपोर्ट फ्री देता हूँ, ठीक है।
तो जो आप एनुअली रहता है ना, एनुअली चार्जेस, वो आपको बस मुझे पे करना है। और जो रिक्वायरमेंट बेस्ड एप्लीकेशंस बनते हैं इसमें ज़रूरत पड़ती है मंथली बेस जो चार्जेस रहता है वो पे करने की। अब कुछ कुछ डेवलपर्स जो हैं वो आपको सर्वर का भी चार्ज बोल सकते हैं मंथली पे करने के लिए। येस, वो भी पे करना पड़ता है, लेकिन अगर आपके एप्लीकेशन पे यूज़र ज़्यादा हैं तो समझ के चलिए कि आपने एक अच्छा एप्लीकेशन बनवा लिया और आप monthly charges उन आपके एएमसी नहीं हुआ, मतलब आपका monthly charges भी बेस पे आपने उनसे कांटेक्ट नहीं किया और एनुअली चार्जेस बेस पे भी आपने कांटेक्ट नहीं किया है किसी भी डेवलपर से जिससे आपने बनवाया, जिससे आपने बनवाया उससे भी आपने कांटेक्ट नहीं किया, समझ के चलिए, ठीक है। तो आप उनको सर्वर का अगर उन्होंने अपना सर्वर लगाया है या फिर कोई भी कंपनी का सर्वर लगाया है, वीपीएस लगाया है, डेडिकेटेड लगाया है, तो वो मंथली बेसिस वहाँ पे भी पे करना पड़ता है। लेकिन डिपेंड करता है कि आपके यूजर्स कितने आपके एप्लीकेशन को यूज़ कर रहे हैं। मैं तो सजेस्ट करता हूँ A W S server use कीजिए अगर आपका बहुत ज़्यादा बजट है अच्छा और आपका पता है कि मार्केट में आप कम से कम five lakh ten lakh invest promotion में करने वाले हो, तो A W S server use कीजिए, ना कि कोई दूसरा वीपीएस या कोई छोटा मोटा सर्वर आपने ले लिया तो वो वर्क नहीं करेगा, ठीक है। और वही आपको मेंटेनेंस चार्जेस पे करने पड़ेंगे डेवलपर को, ठीक है। तो वो सब चीज़ें रिक्वायरमेंट बेस में ज़रूरत पड़ती हैं, Template बेस में ज़रूरत नहीं पड़ती हैं। Template बेस में ज़रूरत पड़ती है जो आपका मैनेजमेंट रहता है, मैनेजमेंट चार्जेस आपको पे करने पड़ते हैं अगर आपने मैनेजमेंट पैकेज लिया है तो। आप सीधे फिर कंफ्यूज हो गए यार अभी हमने Template बेस पे जितने सारे एप्लीकेशन बनवाए हैं, बहुत सारे लोगों ने मुझसे बनवाया, तो आपको अगर मैनेजमेंट चाहिए ना अपने एप्लीकेशन का मैनेजमेंट, तो मैनेजमेंट बेस पर आप चार्ज पे कर सकते हो। मैनेजमेंट में मैं क्या क्या सर्विस देता हूँ बता देता हूँ। मैनेजमेंट में आपके एप्लीकेशन को फुल ग्रोथ करना, उसको ग्रोथ करवाना और उसके अंदर कुछ बग्स आया वो सॉल्व करना, आपके एप्लीकेशन को टाइम टू टाइम अपडेट करते रहना, टाइम टू टाइम आपको इन्फॉर्म करना कि इसमें क्या क्या नए फीचर्स डाल सकते हैं, टाइम टू टाइम आपको उसमें नए नए प्रोडक्ट्स के जो भी Grocery के ऐप है तो प्रोडक्ट की लिस्ट जो जो मार्केट में नया है वो बताना, कुछ मार्केट के नए फीचर्स बताना, इसको बोलते हैं मैनेजमेंट, ठीक है। तो मैं मैनेजमेंट के चार्जेस मंथली बेस पे लेता हूँ, Template पे भी और रिक्वायरमेंट बेस पे भी। लेकिन जिनका बजट अच्छा रहता है वही मैनेजमेंट लेते हैं जिनको मार्केट में एक लॉन्ग टर्म तक वर्क करना है, ठीक है ना। बाकी आपके पास टाइम है तो आप खुद भी कर सकते हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि भाई मैनेजमेंट कौन लेते हैं जिनके पास टाइम की कमी रहती है, जो मैनेज नहीं कर सकते अपना एप्लीकेशन, उन्होंने इन्वेस्ट कर दिया एप्लीकेशन में और वो चाहते हैं कि एप्लीकेशन से मेरी अच्छी खासी अर्निंग हो लेकिन मेरे को कुछ ना करना पड़े, उसके बदले कोई और दूसरा डेवलपर मेरे लिए काम करे, तो वैसे मैनेजमेंट सर्विस भी आप मुझसे ले सकते हो, ठीक है। तो ये होता है कंप्लीट मतलब जो monthly charges पे करने पड़ते हैं, यही सारा खेल रहता है। और आप लोग हर टाइम कंफ्यूज रहते हो, यार मैंने ऐप बना लिया, मुझे मंथली इतना देना पड़ेगा, ईयरली इतना देना पड़ेगा, तो डरने की ज़रूरत नहीं है आपको। आप एप्लीकेशन पहले बनवा लीजिए, ठीक है, और डेवलपर से ये सारी चीज़ें पूछ लीजिए। वैसे तो Template बेस पे यार ज़रूरत नहीं पड़ती, अगर आप Template बेस app बनवा रहे हो नहीं पे करना पड़ता आपको, monthly charges बिल्कुल भी आपको पे नहीं करना है। आप अपना खुद अच्छे से हैंडल करो, ग्रोथ करो। हाँ, जब आपका एप्लीकेशन एक अच्छे लेवल पे पहुंच जा रहा है फिर एक दो डेवलपर हायर कर लो ना मंथली बेस पे। अब आप एक लाख कमाओगे तो तीस चालीस हज़ार डेवलपर को दे ही सकते हो। आप अगर अच्छा खासा अर्निंग कर रहे हो तो, तो तीस चालीस दो तीन डेवलपर रख लो ना, आपको एप्लीकेशन को अच्छा बूस्टअप मिलता रहे तो आपकी अर्निंग पे भी अच्छा इफेक्ट पड़ेगा, आपकी अर्निंग और भी ज़्यादा फास्ट ग्रोथ होगी, ठीक है। तो शायद आपका ये जो कंफ्यूजन था शायद अब दूर हो गया होगा, और अगर सच में दूर हो गया है, वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।